कि अधिक है कि सोफ्टेर की ट्रेनिंग स्टार्ट करने से फिले थोड़ा सा एक चीज बतायता हूं कि यह जो ट्रेनिंग है के वर अन स्टुडैन्स के लिए जो से नो आप सेंट रहेंγे इन डिस्प्लीन रहें है इनको बस रिमूब करना है नें कि हमने जो ट्रेनिंग सोच हो 10 adult क लिए कि इस टाइम बढहें 32 थे करेंगे टमध यहGS मैं 2 ऑव मैं एक बैक्ग्राउंड बताता हूं उसके बाद हम ट्रेनिंग स्टार्ट करते हैं मैं आपको एक इस आपको वाइड कलर की शीट दिखाए दे रही है ना मेरी स्क्रीन पर ठीक है एक बिल्डिंग या कोई स्ट्रक्चर हो एक डैम हो एक टावर हो ट्रांसमिशन टावर हो ब्रिज हो उन सब स्ट्रक्चर में कुछ elements होते हैं column होता है beam होता है slab होती है cables होती है ठीक है deck होता है तो उन elements को analysis और design करना में software में सेखते हैं तो for example यह दो column है C1 और C2 इनका जो base है वो जमीन के अंदर होगा foundation बनेगी इस तरीके से यह भी इसको foundation बोलतेते हैं ठीक है F1 और F2 और यह है आपका beam 1 यह स्ट्रक्चर हो गया simple एक frame इसके उपर एक machine रखनी है हमें जिसका वजन है 1000 kg किलो में देख लेते हैं इस न्यूटन किलो न्यूटन में होते है और इस फाउंडेशन कंदर पर कुछ stresses आजाएंगे stress आएगा deflection आएगा moment आएगा shear force आएगा इस तरह के force जन्रेट होगे तो इस 1000 kg यह क्या है external force इस external force की जिसे हमारे जो structure की elements हैं उसमें कुछ forces जन्रेट हो रहे हैं उनको calculate करने को हम बोलते हैं मैनुवली भी कर सकते हैं stat pro से भी कर सकते हैं अब हमने calculate कर लिए सारे force उसके बाद हमें यह पता करना है कि कॉलम बीम जो elements हैं किस material के हम बनाएं जिससे 1000 kg बजन को bear कर लें तो यह किस में आ जाता है design में कौन सा material यूज करें material के बाद इसका size क्या रखें कितनी इसकी depth होगी कितना इसका length होगी कितना हम रखें अगर RCC की बात करें तो कितना इसमें सरीय डलेगा reinforcement ठीक है कॉलम बीमें steel के बात करें तो steel का किस type का section होगा कौन सा steel यूज करेंगे तो यह सब calculate करने को कहते हैं design तो हम दोनों चीज़ करेंगे analysis भी design भी software के अंदर अब for example आपको यही चीज़ बनाए software में करने तो सबसे पहला step होगा कि आपको एक 3D ऐसा बनाना पड़ेगा frame ठीक है उस frame को बनाने के बाद लोड लगाना होगा उसको property देनी होगा इसको एक size assume करना होगा अभी मैंने कहा कि size हम calculate करते हैं लेकिन software में जब हम आते हैं तो हम हमें पहले minimum size देना होता है फिस software में बताता है कि size पर तो fail हो रहा है तो size को हम increase करते हैं ठीक है यह simple सा process है अब हम चलेंगे software के उपर जिसका software install नहीं हुआ है वो कर लेना ठीक है recorded lecture भी आपको मिल जाएगा तो आपको practice करने है आपके उपर repent करता है कि आप साथ के साथ में देरे देरे बताऊंगा आपकी पर है कि आप साथ के साथ जो मैं बता रहा हूं वो करते रहें या आप lecture ले ले लें तो गंटे का उसक के बार recorded video को देखके आप practice कर लें ठीक है तो यहां पर आप देख सकते हो जहां मेरा cursor blink कर रहा है यह क्या है आपका stat pro का icon ऐसा आगया होगा आपका desktop पर जिन लोगों का activate नहीं हुआ है वो एक बार इसको right click करके run as admin चला के देखें जब run as admin चल जाएगा उसके बाद आपको एक्टिवेट करना है यह software on हो रहा है फिर यहां से आपको इसमें license management में जाके tool में जाके आपको यहां से product run wizard में जाके first option समझके select करना है next करना है उसके बार next next कर क्या हो जाएगा इंटरनेट होना चाहिए ठीक है मेरा यह green tick है पहले इसको हम समझ लेते हैं कि यह क्या चीज़ है यह जो section है यहां पर केवल आपको दो ही चीज़ को समझना है एक तो इस चीज़ को new project हम बनाते हैं और यहां से जो बना हुआ project पहले से save है उसको हम कैसे open करते हैं तो simple आप उन्हें काफी software चलाए होंगे new चीज़ बनाना और आपको किसी बनीवी चीज़ को project को save को open करना है यहां से करते हैं नीचे वाली चीज़ को कोई काम नहीं है ठीक है license करने के बार है help topic है यह online help topic है technical इसको भी आपको कुछ नहीं करना इसके बाद आते हैं इस वाले section में इस code होते हैं अब मैं जिस laptop पे काम कर रहा हूं इसकी design का code होगा तो इस तरह civil engineering में जो भी structure आप बना रहे हैं उसकी कुछ guidelines होते हैं जो research करके हम एक publish करते हैं एक paper में वह आपका IS code होता है ठीक है उसकी कुछ guidelines को follow करना होता है तो हम जब इंडिया में हम building बना रहे हैं क्योंकि यहां पर हमारा पहले से सेलेक्ट है Indian design code अब यह नीचे वाला जो बोक्स स्टैड निउस यह स्टैड प्रोग है जो कम हां अब आज नहीं आ रही है तुम्हारी आवाज कट-कट क्या रही है मुझे तो किसी को नहीं आ रही है एक कोई नहीं आ रही को जल्दी से confirm करो सर आ रही है तो उनकी तरफ से दिक्कत होगी आपको हो रहा है न अगर कोई भी problem किसी सब कोई हो रही है अगर किसी एक को हो रही है तो समझ वजो उसके PC की तरफ से प्रवब्लम है ठीक है ठीक है कोसिस कर एदर किलिक करके ठीक करने की जोईन करने के को सिसकर जब तो हम क्लास कंटीनियो करते हैं तो यह नीचे जो आ रहा है यह Bentley जो company है उसकी news आती रहती है इसको अभी आपको देखना ही चुरूती है विस आपको देखना है कि green tick होना चाहिए इंडियन डिजाइन code पर और यहां पर देखो recent file में कुछ भी नहीं आ रहा है क्योंकि मैंने first time की software on किया अगर आप जब इसम आम यहां पर आते रहेंगा और कभी भी आप उसको अपन कर सकते हो ठीक है और यहां पर उनकी image आती रहेगी तो अभी हमने first time कर रहे हैं तो हमें कुछ भी इसमें नहीं दिखाई दे रहा है तो जब जैसी आप stat pro on करोगा तो यह interface आएगा उसका अब देखो इसमें धियान है उसमें चार option दिये हुए है इसमें से कोई एक ही select करना है आपको space plane floor truss अब मैं कि को बतायता हूँ अगर space आप select करते हैं यानि कि आप कोई structure कैसा बना रहे हो आप 3D structure की बात कर रहे हो इसमें 3D loading है यानि कि जैसे मैंने अभी यह frame बनाया है इस frame पे एक arrow से मैं लोड दि direction में भी लगेगी तो यह हो जाएगा 3D space structure ठीक है Z direction में तो लगती है हर direction से force लगता ही है तो practically जो भी हम building या structure design करते हो space में करते हैं ठीक है तो आपको हमेशा console select करना है space करना है plane का मतलब होग है 2D structure जो अभी मैंने बताया ठीक है तो आप 2D structure बना रहे हो तो आप 2D के तो टिक कर सकते हो उसके बाद आता है floor floor का मतलब अगर आप floor select कर रहे हो तो आप क्या बनाना चाहरे हो floor का मतलब slab ठीक है आपके अगर तीन floor की building है तो हर floor पे जो लैंटर जिसे बोलते हैं आप slab जिसे हम बोलते हैं अपनी language में civil में software में बोल रहे हैं उसको floor अगर आप floor बनाना चाहरे हो तो आप floor select करोगे उसके बाद last option है trust अगर आप trust बनाना चाहरे हो जो triangle save में जो structures होते हैं है ना trust की भी कुछ properties होती हैं बाद में discuss करेंगा उस type का structure आप बना रहे तो आपको select करना परेगा trust but यहां पर important चीज है कि space में जाके आप सारे चीज बना सकते हो जरूरी नहीं है कि आप trust बनाने के लिए trust में जा रहे हो ठीक है फालतू की option है आप में space में ही जाके आप 2D भी बना स सकते हो trust भी मना सकते हो ठीक है तो यहां पर आपको मैं क्या select कर लेता हूं क्योंकि मैंने कहा कि space यूज़ करना है हमेशा तो मैं space यहां पर select कर लेता हूं space structure उसके बाद आता है कि file का नाम तो मैं यहां डालेता हूं day one day first है आप आपको डालना है multi story building बना रहे हो bridge बना रहे हो कुछ भी बना रहे हो उस file का नाम डाल दो उसके बाद आ रहा है location ठीक है इस location के बारे में जहां यह file save हो रही है तो भी यहां थोड़ा से यही बताना चाहूंगा हम कि जहां पर भी file save होती है ना एक project की file के साथ बहुत सारी file होती है कुछ student क्या करते है इसको desktop select कर देते है desktop पर क्या होगा आपके पहले project पूरा desktop बढ़ जाएगा बहुत छोट छोटी file आ जाएंगी तो अगर आपको desktop पर भी save करना है तो एक new folder बनाके उसमें आप बात दे हैं यहां पर ठीक है कि day one बना दिया मैंने और यहां पर मैं select कर लेता हूं desktop पर जाके कि दुबारा से कि यहां अब मेरी files यहां पर सेव होंगी उसके बाद आता है आपका units आपको पता है आप engineering mechanics पढ़ रहे हो structure पढ़ रहे हो तो उसमें units क्या आती है उसमें units आती है में length आती है meter में और force आता है kyloneuton तो वही हमारे हमारे यहां पर डिफोल्ट स्लेक्ट है meter और किलोनुटन अगर किसी का default यह से लेक्ट नहीं है तो आप select कर लेना meter किलोनुटन और कभी भी आपको project यह उनिट्स में बनाना है तो आप select कर सकते है ठीक है अभी default हमारे इसमें भी बहुत सारे कितने पॉंट आ रहे हैं? वान टू तू थ्री फॉर फाइफ शिक्स पॉइंट आ रहे हैं किसी एक ही पॉइंट को सेलेक्ट कर सकते हैं एक परजक्ट में हो अब च्छे के च्छे मैं समझ आएता हूं थोड़ासा है रस्ट पॉइंट है एड़ बीम उन अगर मैं स्लैट करके इसको फिनिश करता हूं तो जो मेरा माउस का कर सरे माउस का कर सर्यot कर सरे चानते हो यह ग़ृष क्या बनाएगा कि इसकी पर क्लिक कर दोगे बीम बन जाये आट बीम पर क्लिक करके finish करते हो अगर आप add plate पे करते हो तो add plate का मतलब है floor या फिर slab तो अब आपका cursor क्या काम करेगा कहीं पर भी click करोगे तो क्या बन जाएगी slab add solid का मतलब है solid object ठीक है अगर आप कहीं पर भी अभी मैं सबको बाद मैं बना की भी देखेंगे तो और समझ जाओगा भी थोड़ा सा समझ लो कि होता क्या है अगर मैं add solid पे click करता हूँ तो mouse का cursor automatically कहीं पर भी click करोगे तो solid बनाएगा ठीक है तीन तो हो गया आपका cursor से related अब आते हैं चोथा इसमें लिखा हुआ है open structure wizard open structure wizard का मतला है अगर मैं इस पे click करके check mark करके finish करता हूँ तो एक और window open हो जाएगी जिसमें पहले से कुछ structures बने हुए आप उन structure को अगर आप वो structure आपका job बनाने वाले उसके जैसा लगता है उसकी elements वैसे हैं तो आप उसको import करके उसमें काम कर सकते हो ठीक है मान लो आप एक है ना uniform multi-story building बनाना चाह रहे हो तो open structure wizard में पहले से बनी हुए है तो आप उसके click करके import कर लोके तो आपका time बच जाएगा ठीक है उसके बाद है open stad editor जो आप जितने भी software है building design के structure design के उसम में और stad pro में जो सबसे ज़्यादा advanced चीज है जो सबसे ज़्यादा important चीज है सबसे अच्छे चीज है वो stad editor है यानि कि आप इसमें programming के थूरू भी structure बना सकते हो programming मतलब programming में क्या होता है आप keyboard की help से command लिखते हो है तो इसमें mouse के जरुत में होती keyboard की help से command लिखोगे और आपका structure बनता जाएगा तो इस बहुत important है इसको भी हम बाद में last class में इसको हम समझाएंगे ठीक है इसके बाद last है आपका added job information इस पे click करूँगा तो एक और window खुल जाएगी जहाँ पे engineer की information डालने होती है engineer का नाम क्या है site का नाम क्या है approve कौन करेगा designer कौन है यह सब तो यह 6 के 6 option में बता चुका हूँ अब इसमें important चीज़ यह है कि आप add beam में जाके सारे काम कर सकते हो ठीक इसमें भी कोई space लिए आपको किसी एक में जाने के ज़रूत नहीं है add beam में इससे पहले वाली जो window थी उसमें आपको space में जाना है बस मैं समझा दिया हमेशा space रहेगा और जो next वाली window है इसमें हमेशा add beam पे चेक रहेगा ठीक है बस समझाने के लिए यह सारे चीज़े इसमें हो सकती है अब मैंने जैसे बताया कि add beam पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो मेरा mouse कहीं पर भी क्लिक करने पर beam बनाएगा तो सबसे पहले आपको finish करते के साथ ही क्या करना है कहीं क्लिक नहीं करना है यह आपका stat pro open हो गया है फैक है अब देखो 되어 मेरा mouse कर डिसकर कर ब्लिंक कर रहा हूं और यह गरीड यह यह गरीड है यहां हमारा सारे काम होगा वर्क स्पेस है यह थीक है यहां पर हमारा cursor से लेकर और प्रोपरटी से लेकर tools है और यहाँ पर मेनूंस है यहां पर Other option है यहां पर प्रॉपर्टीज है, ठीक है, तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले जो आपके कीबोर्ड में सबसे पहला की होता है, इस कैप की होता है, उसको मैं प्रेस करूँगा, जिससे मेरा करसर जो है, नॉर्मल करसर बन जाएगा, अभी कैसा है यह करसर, एड कहीं पर भी क्लिक करूँगा तो बीम बन जाएगा आपको दिखाता हूं मैं मैं क्लिक कर रहा हूं तो बीम बन रहा है अब आप बोलोगे कि सर बीम तो काफी बड़े और रेक्टेंगल टाइप के होते हैं, क्रोस सेक्शन होता है, माटीरियल होता है, हाँ तो एक यह लाइन खिछ रही है, तो बिल्कुल सही कहा, आपने, इसमें हम जो भी स्टक्चर बनाएंगे, वो लाइन से बनाएंगे, बाद में उसको प्रॉपर्टीज देंगे, ठीक है, अभी के लिए फिला, ठीक है, तो यह स्टैट प्रो का इंटरफेस थोड़ा सा और बतायता हूं, यह जो वाइट विंडो है, यहाँ पर आप 3D स्टक्चर बनाओगे, यह जो ग्रिड है, इसकी हेल्प से आप 2D स्टक्चर बनाओगे, यह 3D में भी इसकी हेल्प ले सकते ह अज हो, ठीक है, किसी भी चीज को स्टक्चर करोगे तो उसकी प्रॉपर्टी यहाँ आए गे, प्रॉपर्टी जाते हैं यहाँ पे, यहां पे कुछ करसर्स हैं, अलग-अलग टाइप के, जो टाइम-टाइम पे काम आते रहेंगे, यहां पे आपका टाइप of structure हैं, किस टा बताना चाहता हूं आपको बीम क्या होता है जो होरिजेंटल मेंबर होता है आपके किसी भी बिल्डिंग का ठीक है टेक्निकल लेंगवेज में अगर मैं बोलू ऐसा मेंबर जिसमें फ्लैक्जर स्ट्रस डेवलप होती है आप देखो यह जो कॉलम है यह कॉलम है इसमें ऐसे तो लोड लगेगा उपर से तो इसमें कौन से टाइप की आपका स्ट्रस डेवलप होंगी या एक्जियल और इसमें लोड कैसे लगेगा बीम में इस तरीके से तो इसमें कैसे डवलप होंगी इसमें ऐसी होंगी कि इस तरह से फ्लेगजर बैंडिंग होगी ठीक है अगर किसी कॉलं में यह कॉलं में अगर हम लॉड इस तरीके से लगा दें तो इसमें भी किस तरह की stress develop होंगी beam कितरा तो ये beam बन जाएगा तो कोई अगर आप से पूछे beam और column में difference कहा था आपको ये नहीं बोलना कि horizontal member beam होता है vertical member column होता है मैं जानता हूँ कि maximum ऐसा ही होता है but loading का difference होता है अगर flexor stress develop हो रही है जिस member में वो beam है Excel stress develop जिसमें हो रही है वो column है ठीक है एक तो ये चीज़ समझानी थी एक चीज में बतानी थी आपको कि stat pro में एक beam दिखाई कैसे देता है stat pro में एक beam ऐसे दिखाई देता है कि एक dot होती है black color की एक line जा रही होती है फिर एक और dot होती है black color की ठीक है column भी ऐसी दिखाई देता है अगर slab की बात करें तो उसमें चार डॉट होती है चार beam होते हैं इस तरह से एक slab बनती है ये जो black dot है आपकी इनको बोलते है नोड ठीक है और ये जो beam होता है इसको बोलते है member तो एक beam बनाने के लिए कितने नोड चाहिए हमें दो इनके numbering भी होती है node 1 node 2 और ये beam का number 1 ठीक है तो एक beam बनाने के लिए दो node और एक member के जो रत पड़ेगी और ये बन जाएगा एक beam column भी same node 1 node 2 member 1 ठीक है और slap के लिए कितने चाहिए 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 node 1 2 3 4 और कितने member 1 2 3 4 अगर हम ये सारे एक ही screen पर बना रहे हैं ड्रो कर रहे हैं तो numbering फिर sequence continue होगी तू के बाद ये 3 हो जाएगा node ये 4 हो जाएगा ये 5 हो जाएगा ये 6 क्योंकि किसी भी structure में जब आप बनाओगे किसी एक project में node duplicate नहीं होंगे member duplicate नहीं होंगे ठीक है सबका अपना एक unique idea होती है number होता है node number beam number इस तरीके से तो चलो मैं start करता हूँ अब बनाना सबसे पहले में एक beam बनाऊगा ये एक node है ये एक node है और beam की जो length है वो 5 मिटर है ठीक है ये मुझे बनाना है stat pro में कि एक सेकंड जिरम है ठीक है तो एक beam है जो stat pro में show कर रहा है beam किस तरह से show कर रहा है दो nodes होते हैं one two और बीच में एक member होता है one और इस member की length है पांच मिटर है ये मुझे stat pro में बनाना है ठीक है वैसे practically आप अपनी building में देखोगे तो beam ऐसा होता है ठीक है इस तरीकी का beam होता है क्योंकि ये बिना property का है और stat pro में ऐसी दिखाई देगा ऐसा भी दिखाई दे सकता है बताऊंगा कैसे दिखाई देगा पर काम जोगा वह line diagram पी होगा ठीक है तो ये मैं बनाना को start करता हूं अपने stat pro में अच्छा बार बार आपको ये पूछेगा save के लिए तो इसको yes कर देना है ठीक है सेट सेफ अब मैं स्कोरेज कर गयता हूं सबको अब ये सब आपको प्रैक्टिस भी करते रहने हैं क्योंकि ये सॉप्टर जितनी जल्दी आता है उतनी जल्दी हम भूल भी जाते हैं तो मुझे पांच मीटर का बीम बना लेकिन जैसी मैंने new project किया तो हमारे पास ये grid आ गई इस grid में क्या लिखा हुआ है यहां पर लिखा हुआ है 10 और यहां पर भी 10 यानि यह जो grid है 10 मीटर भाई 10 मीटर की है और यह ऐसे तेड़ी क्यों जा रही है क्योंकि जो हमारा यहां पर view है वो isometric view है यहां पर आप देख सकते हो isometric view है एक्स यह है आपका और यह क्या है आपका यह है y ठीक है क्योंकि यह 2D है इसको सीधा करना है तो मैं कैसे करूंगा मैं आपको एक magnifier ले ले लेता हूँ यहां पर yellow color के कुछ cube है जो first yellow color का cube है उसका जो front है वो yellow है इसका मतला अगर मैं इस पर click करूंगा तो कौन सा view होगा और front view structure को हम कहां से देखेंगे front से दूसरा जो cube है उसका back है yellow तो वो गया back view फिर left फिर right फिर top फिर bottom और last वाले में क्या है सारे faces yellow है यहने क्यों आइसोमेट्रिक है जो भी default है ठीक है तो यह जो cube है यह view के लिए है अगर मैं पहला वाला कर दूंगा तो grid भी कुछ सीधी ह हो जाएगी तो मैं पहले वाले पर करता हूँ क्लिक देखो grid भी कुछ सीधी हो गई है छीक है अब देको तरीके कितने हैो जो मैंने बीम अब भी बताया था ता न creation weapon देखो यहां पर बना देता हूँ तो मैंने बनाने को जो मैंने निव परजकर कहा क्या एक चैनल प्रजकर कर तो उस स्याट्य क्या तो आपका जो माऊवस का cursor है वो automatic क्या बनाएगा बीम बनाएगा तो आपको 0 पर CLICK करने है और 5 पर CLICK करना बीम बन गया इकस डायरेक्शन में BUT मैंने तो skeptical button से क्या कर दिया अपने कर सर को normal cursor कर दिया तो पहले वाला cursor यो beam बनाने वाला cursor तो यो कैumuz लाएंगे तो उसके लिए हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे यहाँ पार्टी यहाँ उठाकी उपर को ले आता हूं तो यहाँ पे एक बटशन है, snap यह, snap, एकमे इसके color change कर डेते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पेसे ही आपका एक snap बटन तो जैसी मैं इस Snab Determint क्लिक करूँगा तो मेरा माउस रेडी हो जाएगा दुबारा से बीम बनाने के लिए तो मैं करके देखता हूँ Snab पे क्लिक किया और मेरा बीम देखो बिलिंक होने लग जिया मैंने 0 पे क्लिक किया और 5 पे क्लिक कर दिया ठीक है और फिर से स्कैप बटन दबा दिया नॉर्मल कर सक लिए शायद आपको दिखाई न दे रहा हो यह बीम बना हुआ पांच मीटर का यह वाला तो मैं क्या करूँ भूँ इस को लुगा दिया यहां पर आप देख रहे हो इसको मैं अन्सलेक्ट कर देता हुँ तो यह गरिड चली जाएगी और आपको बीम बिलकुछ साफ एक सेंटर में आ जाएगा आपको यह पांच मीटर का बीम है ठीक है किसी को कोई डाउट हो किसी को लग रहा हो कि fast चल रहे हैं थोड़ा उट सलो चलना चाहिए कुछ भी है तो बताओ मेरगो अधिव भी बताओ थोड़ा देर में अभी पांच बैट रहां बताओ सब्सक्राइब की जो विंडू है अगर हम इसको क्रास पे करके यह तो यह जहां पर वर्किंग हम बता रहे हैं यह टेपल बनी एकस वाई जेट में यह रिमूव हो जाएगी अब यह दिखा रही है एकस और वाई हां तो अगर फार एक्जेंबल हम इसको रिमूव करके दो र आपको टाल के पॉंइट सेरो और फाइप डाल के जहां पर साइड में आरा है दो और एकस पॉंट के आई वाई पॉंट के जेट पॉंट के हैं वहां पे सब्सक्राइब ये बीम को सिर्फ करने के बाद वहां पे ड्रा कर सकते हैं ना हाँ देखो मैं बताता हूँ आपको सुनो सुनो स्टैड प्रो में बीम कॉलम या कोई एक स्ट्रक्चर बनाने के बहुत सारे तरीके हैं ठीक है, सबसे पहला तरीका है, दो तरीके में बताइता हूँ, एक है आपका एडिटर और दूसरा है GUI, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, जो स्टैड एडिटर है वो मैंने बता है आप से कि मैं लास्ट में बताऊँगा क्लास के, ठीक है, जब क्लास खतम होने वाले होगा, अभी जो चल रहा है वो Graphical User Interface है, अब Graphical User Interface में भी काफी सारे तरीके हैं, जो तरीका मैं अभी आपको बता रहा हो ना, इस सबसे कम यूज होता है, लेकिन बताना है क्योंकि आपको हर्ची जानी चाहिए, सबसे कम यूज होता है, ग्रिट से बनाने वाला, ठीक है, अभी प्रूज कर सकते हैं और जो सबसे पहला उप्षण है कोई भी वी बीम अलिमेंट बनाने का वह गृड है और सबसे कम यूज होने वाले वह ऑप्षण गृड ही है ठीक है सारे उप्षण में बताऊंगा आपको सबसे पहले गृड से स्टार्ट कर रहे हैं को हड़ चीज आप को पता होनी चाहिए ऐसा नहीं है कि जो ज़्यादा यूज होती है केवल वो पता हो ठीक है तो यहां पे जो पहले से आप बनाइए एक बीम नोव मीटर का ठीक है तो नोव मीटर का बीम बनाने के लिए मैं दुबारा स्नैप पे क्लिक करूंगा और यहां से यहां से लेकर यहां तक 9 मीटर है आपका क्योंकि हर एक किस चीज का है? यह एक ब्लोक एक मीटर का है और यह 10 बाई 10 मीटर की हमारी क्या है ग्रीड है अब कोई स्टूडेंट बोलता है कि सर 11 मीटर का बीम बना के दिखाईए क्योंकि ग्रीड तो 10 मीटर से लंबा बीम बनी नहीं सकता तो अब क्या करना है देखो इसमें एक चीज़ जो मैं आपको बता दू कि हो सकता है कोछ स्टूडे करके friendly नहीं है computer चलाने के इतने friendly नहीं है पहली बार देख रहे हैं तो अब हमें 9 मीटर का बीम बनाना है सोरी 11 मीटर का बीम बनाना है तो 11 मीटर का बीम कैसे बनाएंगे आपकी grid select है यहाँ पे एक edit का बटन है ठीक है grid को edit कर सकते हैं यहां से और इस पे आपको click करना है मै मैंने edit पे click किया अब यह window आ गए यहां पर जैसी आया इस window में भी मैं एक एक चीज बताऊंगा ठीक है लेकिन जब time आएगा तब बताऊंगा अभी cable में बता रहा हूं कि 11 मीटर का बीम कैसे बनाएं ठीक है तो यहां पर दिया हुआ है construction lines x में 0 left में यानि कि यहां पर left मे देखो यह x direction है ऐसे यह है plus x और यह क्या है आपका minus x negative तो negative x में तो कोई value नहीं है तो 0 है और positive x में कितनी line है 10 और हर line की length कितनी है 1 meter इसी तरह y में अगर मैं यहां पर एक add कर दूँ अगर मैं यहां पर click कर दूँ 10 को 11 कर दूँ तो देखो यहां पर नीचे आपका 11 block हो गये है यह आप देख सकते हैं यहां पर 11 हो गये है ठीक है इसी तरह से अगर मैं यहां पर 12 कर दूँ तो 12 हो गये इसी तरह से अगर मैं y में कर दूँ तो y में भी 12 हो जाएंगे ठीक है तो अब मुझे 11 मीटर का बनाना है तो मैं क्या करूँगा snap node पे click करूँगा और यहां से मैं यहां से मैं click करता हूँ और 11 मीटर पे यह 11 मीटर का बन गया है ठीक है skip button दबाता हूँ normal cursor आजाएगा grid को अगर मैं हटाता हूँ तो देखो यह 3 बीम दिखाई दे रहे है एक दिखाई दे रहे है पांच मीटर का एक दिखाई दे रहे है 9 मीटर का एक दिखाई दे रहे है 11 मीटर का यह 5 मीटर का है यह 11 मीटर का है यह 9 मीटर का है ठीक है अब कोई student मेर से बोलता है कि से 11.5 मीटर का ड्रो करके दिखाईए ठीक है अभी के वल गृट ऑप्सन चला है तो मैं गृट को अन कर लेता हूं पहले यह मैंने गृट का आन किया अब मैं यहां क्या करूंगा यहां पे आप देख सकते हो कि यहां पे इसको क्या करूंगा पॉइंट फाइब कर दूँगा क्योंकि हमें 11.5 चीए न तो पॉइंट फाइब X में भी Y में भी कर देता हूं लेकिन 0.5 करते के साथ ही एक grid का size क्या हो गया 6 by 6 हो गया क्योंकि number of construction line 12 थी और हमारी spacing 0.5 है तो कितना हो गया 12 लेकिन हमें 11.5 चीए तो लगभग ये 24 कर देता हूं 24, 24, sorry अब इसमें मुझे 11.5 मिल जाएगा OK करता हूं थोड़ा सा zoom करके आपको दिखाता हूं तो यहां पर देख सकते हो आप 11.5 यह रहा तो मैं snap note बटन पर जाता हूं 0 पर क्लिक करता हूं और 11.5 पर क्लिक कर देता हूं ठीक है और अब मैं grid को अगर हटाता हूं यहां से तो देखो आपको यह रहा 11.5 यह बीच में एक node ओर दिखाए दे रहा है आपको यह कैसे आगया क्योंकि जब मैंने पांच मीटर का beam बनाया था मैंने उसी के ओपर क्या बना दिया है यहां से 0 से 11.5 मीटर का इसलिए वो पांच मीटर वाला beam का end point दिखा रहा है ठीक है आपको अब इसमें एक चीज़ों बताता है आपको यहां पर कितने beam है दो beam है और यहां पर एक beam है अगर मैं mouse के cursor से यहां पर click करूँ यहां पर तो पूरा beam select हो रहा है अगर मैं beam के ओपर mouse के cursor को hold रखता हूँ तो कितने color दिखा रहा है, तीन color दिखा रहा है, इनका मतलब क्या है, इनका मतलब है, कि इस beam का green portion जो है, starting point, blue जो है आपका, वो है end point, और जो आपका red portion वो है middle point, इसकी help होती है हमारी orientation करने में, load लगाने में, ठीक है, कहा हमाता है, आगे बता दूँ है कहां कहां आएगा, अब मैं क्या करता हूँ, इनको select करता हूँ, delete कर देता हूँ, अब थोड़ा सा में को zoom करके, मैं आपको एक चीज़ और बताएता हूँ, यहाँ पर अगर आप देखोगे, zoom करके, यहाँ पर कुछ cursors बने हुए है, यहाँ पर बहुत सारे cursors हैं, लेकिन मैं आपको आज दो ही cursors बताऊंगा, पहला cursor है node cursor, इस cursor के पास एक yellow color की dot है, आपको पताए कि एक beam, एक column, एक slab किसे मिलके बनी होती है, member plus node, अगर आपको node delete करने हैं तो आपको यहाँ वाला cursor की help पढ़ेगी, इस help से ही node select होंगे, और जो नीचे वाला cursor है, वो है cursor normal cursor, beam cursor भी कहते हैं, इस से beam select होके delete होंगे, तो मैं आपको करके दिखाता हूँ, सबसे पहले मैं grid को on करता हूँ, snap node button को on करता हूँ, और मैं इसको यहाँ पर कुछ beams बना देता हूँ, ठीक है, और grid को off कर देता हूँ, यह बन गए beams, अगर मैं node cursor लेके, drag करके select करता हूँ, तो केवल क्या select हो रहे हैं, केवल joints red color के हो गए हैं, जो black color थे, यह नहीं कि joint select है, अगर किसी beam का joint को delete करोगे, तो beam भी delete हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो उसी से connect है, और अगर आप किसी member को delete करोगे, तो यह जरूरी नहीं है कि joint delete हो, ठीक है, अब मैं normal cursor लेता हूँ, फिर drag करता हूँ, तो उससे केवल क्या select हो रहा है, member, ठीक है, अब member को मैं delete करूँगा, तो सारा structure delete हो जाएगा, तो यह है आपका तरीका यहाँ पर, किसी भी member को select करने का, और आपका mouse अगर कुछ भी बनाने के लिए ready है, तो आप escape button से normal cursor पर आ सकते हैं, यहाँ पर जाकर आप click कर सकते हैं, मैं दुबारा से आपको बताता हूँ कि, यह जो structures बनाने होते हैं, modeling गोलते हैं, इसको modeling करना, और stat pro में पहला step है, आपका model बनाना, अभी इसके आगे बहुत सारी चीज़े हैं, ठीक है, लेकिन पहला step है, आपको जो structure बनाना है, उसका model बनाना है, ठीक है, तो model बनाने का जो first तरीका है, वो है grid को follow करना, grid को edit करना, यह आपको सीखना है proper, उसके बाद बहुत सारे option है, बहुत easy बन जाएंगे, एक time ऐसा आएगा, आप बोलो के सब grid के तो जरूरती नहीं है, है ना, लेकिन कहीं कुछ-कुछ structures ऐसे होते हैं, जो grid की बहुत help चाहिए होती है, ले grid भी आपको आना चाहिए, तो अब हम एक example लेते हैं, यहीं पर मैं एक example ले लेता हूँ, एक frame बनाता हूँ, यह इस तरीके का frame है, यह y direction है, और यह x direction है, जो इसके जो column है, c1, c1, c1 दोनों का c1 नाम इसलिए दिया है, क्योंकि दोनों की length सेम है, यह है आपके 5 meter के, दोनों की height है 5 meter, और आपका जो beam है, वो है आपका 7 meter का, या 7 meter शोड़िया आप, इसको मैं डालता हूँ, beam है आपका 7.2 meter का, 7.25 meter का, ठीक है, तो आपका एक frame, इसको आपका frame बोलते हैं, इसमें 2 column और एक beam है, यह हमें बनाना है, और हमारे पास grid से ही बनाना है, और भी तरीके हैं बना सकते हैं, ठीक है, तो grid से बनाना है, 5 meter, 5 meter के 2 column है, y direction में, और 7.25 है आपका beam, x direction में, तो मैं grid का on करता हूँ, यह आपकी क्या है, x direction है, x direction में हमें 7.25 चाहिए, तो जो spacing है, पर block की, वो 0.25 होनी चाहिए, तब ही हम बना पाएंगे, 0.25, ठीक है, और कितना 7 meter चाहिए, तो लगबग यह कितना होना चाहिए, 7, 7, 14, 20, 30 के करीब होने चाहिए, ठीक है, और y direction में तो हमें, चाहिए नहीं, point में, 5 meter चाहिए, तो y में spacing जो हो सकती है, वो 1 meter भी रख सकते हैं, पर block की, ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, edit करता हूँ, इस grid को, मैं गया, edit में, यहाँ पर x direction में मैंने क्या लिए spacing, 0.25, यहाँ पर देखो, मैं fill कर रहा हूँ, और यहाँ पर ले लिए 30, spacing, 30 में 7.5 आ रहा है, ठीक है, और y direction में हमने कितना लिए spacing, 1 meter, और क्योंकि 5 ही meter चाहिए हमें, तो 5 meter, ठीक है, यह, तो हमारी यह grid आ गई है, आप नीचे देख सकते हो, यहाँ पर हमारे पास 7.5 तक आ गया, लेकिन हमें 7.25 चाहिए, यह वाला जो point है, 7.25 है, और यह height कितनी है हमारी, 5 meter, तो मैं क्या करूँगा, simply, मैं snap note button पर click करूँगा, और 0 पर click करूँगा, 5 meter पर click करूँगा, horizontally जाओंगा, मैं 7.25 तक, फिन मैं नी नीचे down में click कर दूँगा, grid को मैं off कर दूँगा, देखो, यह हमारा क्या हो गया है, बन गया है, एक frame, अब इसमें बात आती एक चीज़ की, कि भई frame तो बन गया है, लेकिन हम इसकी dimensions कैसे पता करें, कि सही है या नहीं है, हमने सही बनाया है या नहीं, यह तो सकता हम से ग 2, 3, join number 4, कितने members है, 1, 2, 3, height क्या है, 5 meter, 5 meter, 7.25 meter, अब इन सब को screen पर कैसे show करना है, यह सारा data, ठीक है? तो shortcut की मैं बताता हूँ, अगर आपको node, इस node का number चाहिए, इस node के numbers चाहिए, तो उसका shortcut है, shift button, plus N, N से node, और beam का चाहिए, तो shift plus B, तो मैं करके देखता हूँ, मैंने जब shift N प्रेस किया, तो देखो, node के उपर number आ गया, और जब shift B प्रेस किया, तो beam के उपर number आ गया, node number 5, node number 5, node number 6, node number 7, node number 8, अब ऐसा क्यों है, कि node number 1 से क्यों नहीं start हुआ है, ठीक है, क्योंकि हम पहले से बना चुके हैं, इसी project में, ऊपर देखो, यह दिखाईने दे रहे था, क्योंकि मैंने front view करके zoom किया हुआ था, तो zoom करने से क्या हुआ था, कि हम, जो ओपर हमने पहले इस एक beam बनाया हुआ था, वो नहीं दिखाई दे रहता, तो मैंने क्या किया, zoom करके मैं आपको बतायता हूँ, फिर, मैंने इस icon पर click किया, इस icon पर, इस icon पर click किया, इस icon से क्या होता है, screen पर जितनी चीज़ होती हो, center में आ जाती है, ठीक है, आपको इसके icon के shape से पता चल रहा होगा, तो वो जो उपर वाला beam था, वो भी आ गया, उसके कुछ nodes के number थे, इसलिए मैंने कहा कि duplicate नहीं हो सकता है, इसलिए यहाँ पर node number 5 से start हुआ, ठीक है, node number 5, node number 6, node number 7, node number 8, फिर beam number 3, beam number 4, beam number 5, तो मैंने क्या shortcut बताए, shift भी beam number के लिए, shift and node number के लिए, अब बात आती है कि इनकी damage से हमें पता करनी है, ठीक है, तो damage के लिए यह आइकन है आपका, यह भी zoom करके दिखाना पड़ेगा आपको, यह वाला, इस icon पर click करने के बाद आपको node पर click करना होगा, node to node और distance बता देगा, फिर उसको distance को अगर हटाना है तो वो इसके बगल में जो है, इससे हट जाएगा, ठीक है, करके देखते हैं, तो मैंने इस node पर click किया, यहां से यहां पर click किया, पांच मीटर, इस node से इस node पर click किया, 7.25 मीटर, यहां किया आपके न, 5 मीटर डाइगनली भी आप चेक कर सकते हैं, 8.81 मीटर, 8.81 मीटर, और उसके बगल में जो करसर है, उस पर click करेंगे तो यह सारी डेमिसंस रीमोव जाएंगे, shift B दुबारे से बताएंगे, तो B नमबर चले जाएंगे, shift N दुबारे प्रेस करेंगे तो node नमबर चले जाएंगे, तो इस तरीके से आप एक grid की help से एक frame बना सकते हो, उस frame के numbers देख सकते हो, और उसके डेमिसंस आप चेक कर सकते हो, ठीक है, तो अब किसे को कुछ doubt हो, त तर वो middle mouse से हमारा cursor move करेगा न, पूरे host structure को हम देख सकते है, middle mouse से pan होता है, yes sir, pan वाला, है न, यह हो रहा है, middle mouse किसी भी software में common होते है, कुछ चीज़े होती है, common होती है, कोई भी software आप ले लो, उसी में middle mouse ज्यादा तर आपको, इसी काम मिलेगा pan के लिए, किसी चीज़ को उठा के अधर से उधर रखना है, देखना है, ठीक है, pan का मतलब यह नहीं होता कि उसकी position change हो रही है, coordinates change हो रहे है, ठीक है, pan का मतलब है, कि अवल screen को इधर उधर move कर रहे हो, मैंने अगर इस frame को यहाँ उठा के रख दिया है, तो इसके joints से इनके coordinates होंगे, वो ही रहेंगे, जो है, ठीक है, यहाँ आ रहे है, इजादता सभी software में काम करता है, ठीक है, तो यह तरीखा था आपका grid का, तो आप grid से लगबग 2D कोई भी structure बना सकते हो, grid को आप change भी कर सकते हो, ठीक है, अच्छा, अब यह देखो, इसमें जो grid में यह कौन सा plane है, यह है x plane, और यह कौन सा plane है, यह है y plane, और यहाँ पे जो yellow cursor मैंने बताये थे आपको, yellow cube, अगर मैं इसके यह वाले cube पे करता हूँ, इस वाले cube पे अगर मैं क्लिक करता हूँ, तो टॉप है, तो देखो क्या होता है, जैसी मैं top पे क्लिक करूँगा, तो grid हमारी गायाब हो गई, बलकि एक line में द देखोगे, एक wall को अगर उसके, आप plane के साथ देखोगे, तो उसकी width थिकनेस दिखाई देगी न, तो grid के थिकनेस तो क्यावली है, तो इसलिए grid दिखाई ऐसी दे रही है, ठीक है, अब मैं चाहता हूँ कि grid मेरी इस plane पे हो, कौन से plane पे हो, अभी मेरे कौन सा plane set किया तो मैं edit में जाके इसको कर सकता हूँ, edit में गया, और यहाँ पे मैंने क्या कर दिया इसको, x और z, x और z करते ही, मेरी grid x और z में आ गई, grid को हम सैटिंग जो default है, वो कर देते हैं, one, ten, ठीक है, x और z, इसी तरीके से आप अपने हिसाब से grid को orient कर सकते हो, उसके plane चेंज कर सकते हो, यहाँ से, ठीक है, grid का जो origin है, उसके जो coordinate है, वो 00 है, आप अपने according चेंज कर सकते हो, ठीक है, यह आप plane के according, आप उसको rotate करना चाहते हो, किसी angle पर, तो कर सकते हो, कर कर के देखते हैं, अभी हम, यह जो grid का आपका plane है, यह क्या है, यह है आपका X, और यह है आपका Z में Y नहीं है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर YY के मैं कुछ value डाल देता हूं, तो देखो क्या होता है, 30 degree डाल देते हैं, ओकी कर देता हूं, देखो यह आप, Y कौन सा है, जो बाहर को आ रहा है, जो screen पर थम रखोगे, जो बाहर को X आ रहा हूँ आई है, तो उसके about यह rotate हो गई, 30 degree पे, ठीक है, अगर मैं इसको फिर से कर देता हूं, 45 degree, तो 45 हो जाएगी, ठीक है, और अगर मैं इसको कर देता हूं, 90 degree, तो यह किस तरीके से rotate हो रही है, यह इस तरीके से rotate हो रही है, तो आप X इस भी plane भी change कर सकते हो, grid का, grid के जो block है, उनको भी side change कर सकते हो, grid को rotate भी कर सकते हो, अब एक और X देख लेते हैं, और क्या दिया हुआ है, यहाँ पे, यहाँ पे मैं SQ पे क्लिक करता हूं, यहाँ पे 00 ही करते हैं पहले हम, अब SQ पे मैं क्लिक करता हूं, SQ X में 30, तो द तो यह जो आपका edit का option है, grid का, इसमें देखो सारी चीज़ा आपको पर चल गए होगा, यह plane चेंज करने के लिए है, यह किसी plane पे rotate करने के लिए है, यह आपका grid का origin चेंज करने के लिए, यह भी देख लेते हैं, एक बार origin चेंज करते हैं क्या होता है अभी, पहले इसको default set कर देते हैं, जीरों, अब ही origin कहां पे है, यहां पे है, 0, 0 पे, मैं origin चाहता हूं x में, माइनस five o आप देखो यहाँ पे पहले मैं इस बीम को डिलीट कर देता हूँ जो साहथ देखने में देखका था अब इस grid का origin कहां पे है अब इस grid का origin कहां यहां पे है इसके बाद minus five x में प्लस five x में तो इस तरह से आप grid के origin को भी change कर सकते हो अगर मैं y में भी डाल दू तो grid यहां जाएगी देखो y में डालता हूँ z में डालता हूँ 5 मीटर आपका जो है x में मैंने डाला 5 और z में मैंने डाला है plus 5 एक चेकिंड होल्ड करना x में मैंने डाल दू दू आपका है हमारा ठीक है देखो अब और जिन क्या हो गया हमारा is यहां प्रज़ो है और यहां प्रजिबू है अब हमारा or elan यह हो गया ठीक है यहां पर लिखावा return में नहीं आता बस आपको यहां से देखना पड़ेगा origin का है अगर ages पे है तो return में 0 जहां पर हमारा center है ठीक है ठीक है अब इस edit में ऐसी कौन से चीज़ है जो नहीं पता अगर मैं x में value डालू तो यह minus में और increase हो जाता है y में डालू तो minus में और increase हो जाता है तब आपका origin यहां सो होने लगेगा ठीक है तो इस grid के edit में आप किसी भी टाइप का टूडी बना सकते उस तक्चा अगर मैं आप से बोलू यहां पे ले ले लिते हैं पीज यह आपका एक cube क्यूब का एक face यह तो आप बना सकतो grid की help से पर मैं अगर बोलू 3D cube है इस तरीके का जिसमें depth भी है height भी है width भी है तो इसको कैसे बनाओगे grid से तो cable एक face बन सकता है आप grid से आपका यह face बन सकता है इस वाले axis पे यह पीछे वाला बन सकता है यह बन सकता है यह बन सकता है यह बन सकता है नीचे वाला बन सकता है ठीक है लेकिन आपका यह पूरा 3D नहीं बन सकता है इसलिए मैंने कहा कि ज्यादतर बनाने को तो बना सकते हो बहुत टाइम लगेगा ठीक है पहले एक फेस बनाओगे फिर ग्रिट को चेंज करो कि फिर दूसरा फेस बनाओगे उनको करोगे ठीक है तो यह तो बहुत लैंदी प्रसेस हो गया तो करना नहीं होता तो और भी तरीके हैं किसी भी तरह के स्थक्चर को बनाने के लिए टूड़ी प्लें कोई बनाना है आपको को फ्रेम कोई एक 0 बेंब बनाना है तो बहुत जले से बहुत शासा थारीके से ग्रिट की आप हैल ले सकते evolutionary को आप प्लेट को डिटो की आप ब्लोक क्या आप ब्लोक्स चेंज कर सकते वैसा सब्स्राइब तो किसे को कुछ पूचना ओन तो बताओ दू मिन्ट रुख जाते हैं और तो गलाथ थक गया है आपको कुछ पूछना डाउट हो तो बताओ हां दो गंटे की लास है तीन दीन होनी हकते में तो ज्यादा सा बताना है आपुरे रिकोडदेट विडियो में च्क्राइब कर सकते हो है आप आप हो साथ के साथ प्रेक्टिस नहीं कर पा रहे होंगे आपको ख़ुदी फिर करना पड़ेगा जाद जो रहे गर एको आप कर लें न सर मतलब दो नोट के बीच में जो लाइने वो एदा सिंगल मेंबर रियक्ट करती है सर तो सर जैसे हमने तीन कॉलम बनाए और सर पहले वाले कॉलम को ऊपर से टार्ड कॉलम से जोइन कर दिया तो अपने आप बीच वाला ऑटोमेटिक नोट सेलेक्ट हो जाएगा या नहीं हो होगा आप यह कह रहे हो ना एक कॉलम यह है एक कॉलम यह है और आपने बीम बनाया यहां पर कनेट किया और यहां पर डारेक्ट तो यहां पर कोई कनेक्शन नहीं होगा तो सर एदा यहां से वा तक एक सिंगल मेंबर ही रेक्टर देगा यह पूरा एक बीम होगा अगर यह एक एरर है, एरर भी है, पता है क्या होता है, आपको बता दू मैं कि काम कैसे होता है, काम कैसे होता है, थोड़ा सा एडिया आपको बता जाता हूँ होता है कैसे हैं वहाँ पर काम, वहाँ पे आर्गेटेक्चर जो मैप बनाता है, प्लान बनाता है मान लो आर्गेटेक्चर ने बनाया ये ये एक रूम बना देए ये सिंपल सा रूम ऐसे तो होता है बहुत बड़े-बड़े होते हैं द्रोइट भी दिखाई़ूँ आपको एक सिंपल सा है यहां पे column है यह एक room और बनायता हूँ यहां पे column है यहां पे column है यह architecture का बनाया हुआ है ठीक है इसके अंदर यहां पे लिखा हुआ है kitchen यहां पे room यहां पे bed बना हुआ है यह drawing आपके पास आई है civil engineer के पास कि आपको उसको stat पे design करना है तो आप सबसे पहले जो बेकार चीज़ी है जो काम की नहीं है डिजाइन नहीं करना उनको क्या करोगा डिलीट करोगे ठीक है इन सब को आपको क्या चाहिए के वल बिल्डिंग के जो element जो आपको design करने वो चाहिए drawing के अंदर जो autocad की drawing है तो आप इस तरह से उस drawing को convert करोगे हम इस process को बोलते है architecture drawing को convert करना structure drawing में क्योंकि architecture में तो बहुत ज़्यादा extra detail होती है हमें उस detail नहीं चाहिए हमें तो structure से related element चाहिए तो आपने सारे detail डिलीट कर दिया आपके पास रह गया column और beam ठीक है अब इस column का और beam का जो size है वो इस तरीके से है 1.237 meter क्योंकि architecture ने जो बनाई थी drawing को feet में बनाई थी और आप meter में बना रहे हो तो हम ऐसा ने ऐसे काम नहीं होता consultancy में कि आपने यहां से देख देख के आप step में बनाऊगे आप क्या करोगे इस AutoCAD की drawing को ही import कर लोगे stat pro में ठीक है इस drawing को आप एक format में save करोगे जो stat pro accept करता है फिस stat pro में आप उसको import कर लोगे तो यह stat pro में बना बनाया frame आ जाएगा ठीक है वो भी सार बताने हर चीज बताऊंगा मैं जैसे पूरा काम होता है आपको confidence आजाएगा इस training के बाद कि हाँ एक civil engineer हो एक building बना सकते हो तो जैसे आप इस AutoCAD की drawing को import करोगे तो वहाँ पर यह error आता है जो आपने बताया कि यहाँ पर यह जो बीम है इससे connect होना चाहिए था लेकिन जब AutoCAD की drawing आपने इंपॉर्ट के connection नहीं है तो वहाँ पर error हमें check करके remove करने होते है ठीक है और जहाँ अगर मालग आपको structure यह ऐसी type का है कि वह connection चाहिए ही नहीं ठीक है तो वह आपको उस तरीके से बनाना होगा तो वह जो आपने बात कही कि बीच में connection नहीं है तो वह ऐसे single member कहलाएगा यानि कि वह जो column है वह उस beam का load bear नहीं कर रहा है ठीक है और किसे को कुछ और पूशन आए तो कोई भी डाउट आ रहा हो structure को लेकर civil engineers को लेकर आप पूश सकते हो उसके आदना आगे चलेंगे ठीक है आप सोचो जर्म में आ रहा हो एक मिनिट में बस पानी पीगे कर दो कर दो कर दो कर दो है ठीक है किसी को कुछ डाउट आया दिमाग में आगे चलें चलें आगे चलें सर आपने बोला ना भी के कॉलम बेर ने कर सका लोड मतल बीम का किस की अकॉर्डिंग लोड इसकी कॉलम की ब्रेट और वो रखेंगे हाइट पर गहरा उसकी उसका टेक्स डिस्टेंस में कितना है वाई में कितना है अच्छा इनका अब म्यूट कर लो इनका जो कॉश्चन है कॉलम या पीम किसी भी ऐलेम्ट के बात करें जैसे अभी आप एग्जामपल दे रहेते कि यह कि यह कॉलम है यह बीम है और यह कॉल इनका एक दो चीज़ होंगे तो मटेरियल स्टील का है अलमुनियम का कॉलम है कंक्रीट का कॉलम है किस चीचा कॉलम है लकडी का है बुड का है टिंबर का है किस चीचा कॉलम है तो यह डिसाइड करना है मैं तूसर डिसाइड करना है तूसर डिसाइड करना है इस कॉलम का विट्थ क्या होगी और डेप्थ क्या होगी क्योंकि तो 3D होगा नहीं इस तरीके से और इसकी हाइट क्या होगी यह एक civil engineer कैसे decide करता है यह question है यह question है ना आपका यह सब्सक्राइब यह यह सबसे पहले बात आती है material की ठीक है material इस चीज पर depend करता है कि आपको किस टाइब का project है वो बनाना ही किस चीज से है मतलब यह तो एक client के उपर है ठीक है client ने कहा कि मेरे building steel की चाहिए तो आप steel यूज करोगे client ने कहा कि wood की चाहिए तो timber का भी यूज करोगे client ने का RCC की चाहिए तो RCC की आप यूज करोगे या फिर जहां research होती है जैसे अब research कर रहे है कोई space में कुछ चीज research कर रहे है तो वहां तो फिर research करते है कि वहां की environment के सबसे कौन से best material है या आइस की जगाँ पे जहां पे ice है बहुत ज़्यादा बरफील आइरिया है वहां पे कौन सा material best है जैसे वहां पे ज़्यादा तर वुड के बनते हैं पहाड़ों पर क्या होता है वुड की structure बनते हैं टिमबर यूज करते हैं तो वो तो environment और atmosphere पर depend हो गया कि कौन से material बनाना है ठीक है दूसरी चीज हो गई कि आपको उसकी dimensions कैसे पता चलेंगे इसके height कैसे अपसलेंगे एक कॉलम की बात करों फिर भीम करता हूँगा एक कॉलम का यह जो 3D आपका है कॉलम rectangle भी हो सकता है square भी हो सकता है circular भी होता है कॉलम आपने अपने college में देखा होगा कि कुछ कॉलम circular भी है ठीक है तो कॉलम का जो shape का area है यह depend करता है load के उपर और जो height हो depend करते है कि कि कितने height का structure बनाना है जैसे कि आपका जो room है उसका लगबग जो height होती हो मिटर होती है तीन मिटर क्यों रखी गई कि वह तीन मिटर में आपका जो human है वह easily अंदर बाहर काम कर सकता है अपने instrument को अंदर लेया सकता है अलमारी होती है अगर ज्यादा height रखेंगे तो बेकार है ज्यादा height रखने से कॉलम का size बढ़ जाएगा building ज्यादा लंबी हो जाएगी floor कम मिलेंगे तो height भी एक क्या है हमारे जनरल एक वह होता है कि बिल्डिंग में तीन मिटर हाइट रखते हैं ज्यादा अब डिपैंड करता है structure stadium है उसमें किस तरह का काम होना है तो height कितनी रखनी है तो वह उस इस का कि इस क्रो सक्षिन का क्या size रखे हम के जो उपर से load आ रहा हो बेर कर ले ठीक है अब दो तरीके हैं इसके manually और एक है आपका stat process software की help से stat pro नहीं कोई भी software manually क्या होता है आपको पता है कि इस column के उपर 5 kN load लग रहा है तो आप क्या करोगे इस load की वज़े से इसके अंदर के stresses calculate करोगे जो formula है जो हम books में पढ़ते हैं इसका bending moment निकालोगे deflection निकालोगे फिर हमारे पास formula है कि इसका size कैसे निकाल लें उस formula में बेंडिंग मेंट shear force लगाओके और आपका BOD की form में इसका cross section निकालोगे ठीक है बट यह तो मैन वली तरीका हो गया लेकिन software में ऐसा नहीं होता software में उल्टा होता है software में आपको इसका size assume करना पड़ेगा पहली first stage में ठीक है मानलों आप fresher engineer हो तो fresher क्या करेगा minimum size कितना होता है column का हो कहां से पता से लेगा वह आई एस कोड 456 2000 में जो guideline देता है में बिल्डिंग जाएंगे वह कहता है कि column का minimum size 230 mm by 230 mm होता है तो आपने stat pro में जो column बनाओगे इसको property क्या दोगे cross section 230 by 230 230 यह होगा 230 यह होगा फिर आप इसको design करोगे लास्ट में जब analyze करोगे और design करोगे तो stat pro बोलेगा यह तो fail हो रहा है क्योंकि जो इसके उपर load लग रहा हो बहुत ज्यादा heavy और आपका cross section बहुत कम है तो fail हो गया तो आप क्या करोगे फिर आप 300 mm लेके देखोगे तो सौफ्टर में इस तरीके से काम करता है लेकिन अगर आप structure engineering में experience हो तो आपको पता होता है कि इतने floor की building है इसमें size 600 by 600 लगेगा और आप लगाते हो और maximum वह पास हो जाता है ठीक है लेकिन जो beginner होता है वो इस तरीके से trial and error वाला काम करता है hit and trial वाला पहले सबसे minimum size अब अगर आइस कोड की guideline नहीं होगी तो वो क्या करेगा minimum size क्या लेके चलेगा एक mm लेके थोड़ना चलेगा कि पर एक mm लेके चलता हूँ कब तक चलेगा है ना अगर आपको experience है guideline आपने पढ़ी तो आप क्या करोगे 230 से start करोगे 50-50 mm add करते जाओगे जिस size पे हमारा structure पास हो जाएगा वो size आपको क्या हो जाएगा perfect size economical size column का ठीक है same as आपका beam में होता है लेकिन आपका manually में क्या होता आपको load की help से आपको निकालना होता है formula लगा के size उसमें यह होता है अब इसमें किसी का doubt यह कोई question होता है पूछो है किसी का कोई doubt इसे बहुत सारी चीज है जो guideline पढ़के और क्या कहते है experience से आती है आपको अच्छा एक चीज और बताता हूं दिवार जो ब्रिक बॉल बनती है वह एक ब्रिक की भी बनती है single और दो ब्रिक की भी बनती है जिसको हम भोलते है यह साड़े चार इंची है ना यह नौ इंची की बॉल बॉलते है न नौ कि की बुल कर आए यह साड़े चार नौ इंची की बूल है ना इसका जो size होता है यह लगबक 230 हम होता है और कोलम का size क्या बोला हम यह nah minimum 230 ऐसा क्यूंँअ ऐसा इसलिए के अर्केक्टक्ट्टर जो ओता है उसका काम क्या होताँ, muted building सुंदर लगे, उसका काम यह नहीं होता कि building में strength मिले, building अर्थ को एक में खडी रहे, यह strength देने का काम किसका होता, civil engineer का और show, अच्छी लगे देखने में- अथिस्टिक हो, वो किसा काम होता है, architecture का, तो architecture और सभी लोग ये causes करते हैं कि जो आपने देखा हूगा ना, अपने की building के room के corner पर आपका beam corner लिखला हुआ है है न, corner जो होते हैं flat नहीं होते, corner में beam निकले वे होते हैं, तो वो अच्छे नहीं लगते तो, यह column निकलावा बाहर वॉल से वो अच्छे नहीं लगते तो इसलिए कोसिश की जाती ये जो हमारी वॉल है दो सोतीस ऐम हैं तो यह मर्ज हो जाएंगी पता नहीं चलेगा कि कोलम कहा पे और वॉल कहा पे लाएं तो बहूत अच्छा लएगा देख में है ना तो मिनियम साइज इतना ही रखा करना और और अंदर के और है न तो आपको यह कॉसुस करनी होती है कि आपकी बृदिंग की स्ट्रेंथ ज vel 1 पज्ञाद ऑख अर्किटेक्ट्टर यह को सिस करता है कि बृदिंगहें वह स्थी देखनाए मेरताइट हो इसलिए इन दोनों में थोड़ु होती है आर्केटेक्चर में और एक civil engineer में आर्केटेक्चर कहता है ऐसा नहीं होना अची civil engineer कहता है ऐसा हो गई होना building गिर जाएगी तो यह थोड़ा सा एक issue होता है चलो हम चलते हैं अब second method पे जो beam, column, frame बनाएते वोनी को हम second method से कैसे बनाते है stat pro में तो grid को बंद कर देते हैं यहां से ठीक है जैसी में grid को मैं बंद करता हूँ तो इसके नीचे एक और property आ जाती है यहां पर यह एक table आ जाती है जिसमें हमारे nodes के बारे में दिया हुआ है एक आ जाती है जिसमें beams के बारे में दिया हुआ है जो बीम्स के बारे में दिया हुआ इसमें नोड में 9 से स्टार्ट है क्योंकि हमने डिलीट करती हैं बहुत सारे नोड जो 9 तक हम बना चुके थे इसमें बीम 6 से स्टार्ट है ठीक है हर एक नोड का अपने coirineat होगा ठीक है। तो X Y Z में अगर मैं यहां ZERO ZERO डाल दू तो देखो होगा क्या है यहां पर ZERO ENTER जीरो ZEROZERO ZERO तो यहां पर आपको दिखाई दे रहा है एक स्क्रीन पे एक ब्लैक टलर का डोट ये बन गया है ठीक है अगर मैं एक और यहां पर नोड बना दूं पांच मीटर लिखे एक्समें पांच डारेक्षिन पांच मीटर फिर Y में जीरो Z में जीरो तो आप देखोगे कि दो नोड बन गए है अब यहां पर एक note यह रहा एक note यह रहा अगर मैं y 2 आले उस पे click कर दूँ क्या कहते हैं यलो आले cube में first cube में तो ये isometric front view हो जाएगा और front view होते हैं हमारे cursor बिल्कु शीधे हो जाएगे notes एक note यह रहा एक note यह रहा अब इसमें बीच में क्या बनाना है में beam member तो उसके लिए नीचे table है तो इस node का number क्या है 1 इस node का number क्या है 2 तो हमें नीचे वाली table में 1 और 2 डालना है बस यहाँ पर डाला 1 और यहाँ पर डाला 2 तो आप जैसी मैं इसको रख कर देता हूँ देखो गया आप beam बन गया तो आप एजी है या बेकार मैथड़ है इसमें थीडी में भी काम कर सकते हैं उसके सिर्फ टूड़ी रखना पड़ेगा उसे चेंज करना पड़ेगा अब मैं बताता हूँ यह वाला जो मैथड़ है यह आपको कभी भी जरूत नी पड़ेगी इस मैथड़ की यह एजी नहीं है यह बहुत ज्यादा टफ मैथड़ है एक बिल्डिंग में लगबख कितने बीम होते हैं अगर आप दस फ्लॉर की बिल्डिंग बना रही हो तो हो सकते हैं उसमें सो बीम हो और पचास कोलम हो आप हर जोइन के कोडिनेट की वैल्यू कैसे निकालोगे कोडिनेट की वैल्यू की तो आपको निकालनी पड़ेगी और वहां अंड़े यहां डालोगे कैसे है ना तो यह बहुत ज़्यादा टफ मैथड़ है एक दो बीम बनाने के लिए ठीक है अब मैं को दूसरा बीम बनाना है ऐसे ऐसे इस डारेक्शन में जाना चाहिए और तीसरा बीम इस डारेक्शन में चोथा ऐसे बनाना है तो मुझे इसके कोडिनेट्स पता होने चाहिए इसके कोडिनेट्स पता होने चाहिए है ना अब मैं इसके कोडने निकालता हूँ चलो ये है 00 पे ये है आपका Z डारेक्शन में तो ये 5 मिटर का हो गया तो ये हो गया Z हो गया इसमे 5 लगा ना मेरे को टाइम अब मैं यहां पे डालता हूँ एक्स जीरो वाई जीरो और जैड में 5 मिटर ठीक है इसको आई समेटिक ले ले लेता है तब ही दिखेगा वो हमें ये बन गया हमारा देखो हैं है अब बिरको यहां से सीधा एक नोड यहां बनाना तो इसके कोडिनेट क्या हूँगे 5 पांच यानि की X में 5 और जैड में 5 त पचास डाल दिया वने, पांच हो रहा हूँ, यह बन गया, दूसरा नोड, आप देख रहे हो, एक नोड यह बन गया, अब मुझे यहाँ बीम बनाना है, तो इस नोड का नंबर क्या था, तो सिफ्ट एंड दबाता हूँ मैं, तो नोड नंबर आ जाएंगे, सिफ्ट एंड स तो यहाँ पर अगर मुझे बीम बनाना है, यहाँ पर अगर मुझे बीम बनाना है, तो मुझे कौन कौन से जॉइन को कनेट करना है, टू और फॉर को, तो यहाँ पर मैं क्या डालूँगा, यहाँ पर टू और फॉर, टू और फॉर, एंटर, इन दोनों को कनेट करना है, और इन दोनों को किनेट करना है तो 1 और 3 देखो तो इतना छोटा सा फ्रेम बनाने के लिए हमें कोडिनेट्स निकालने पड़े लेकिन बिल्डिंग आपको पता है कैसी कैसी होती है सरकुलर इधर उधर अंगल वीम उन सबके कोडिनेट्स आप नहीं निकाल सकते हजार वीम भी हो जाते हैं कभी कभी सो कॉलम भी हो जाते हैं तो सो कॉलम यानि कि 200 नोड हजार वीम यानि कि 2000 नोड उनके कोडिनेट्स निकालना फिर उनके किस से कौन सा कनेक्ट हो रहा है वो हम नहीं बना सकते तो यह वाला method जो है यह बहुत कम use होता है कभी-कभी एक building में किसी node में कोई दिक्कत आ रहे है उसके coordinate आपको पता करने है तो यहां से पता कर सकते हो आप आप बनाओ किसी भी तरीके से structure यहां पर यह automatic fill होता जाएगा ठीक है समझ गए यह चीज एक बार मैं stat को close करता हूँ दुबारा open करता हूँ कुछ बताने के लिए यह हमारा stat pro मैं इस पर double click करके open करता हूँ तो देखो आप यहां पर दिखा रहा है यह day one की file recent में इसी पर मैं click करता हूँ यहां पर यहां पर यह आगया क्यूंकि मैंने day one की file पर ही click करा तो आप grid नहीं आई है ठीक है और यहां पर वो table भी नहीं आई है क्या कहते हैं जो table आप आप बी coordinates की देख रहे हैं तो वो कहा से activate करनी है zoom कर लेते हैं उसके लिए देखो यह जो आईकन आप देखरे हो यहां पे वाला यह ग्रीड यह जाएगी दिवाराjos in करके करता हूं ए ग्रीड आ गई भेडा गई और यहां से ग्रेट काप आप अब वो जो अभी में कोडिनेट्स डाल रहा था वह वाली प्लेट तो है यह जो अभी जो आ रहे है ना प्रोपर्टी यह प्रोपर्टी वह आ रहे है आप याद करो जब न्यू प्रोजेक्ट किया था तो वहां पर आ रहा था एड़िट इंजिनरी इंफोर्मेशन वह है यह आप इंजिनियर की इंफोर्मेशन डाल सकते हो ठीक है पर मुझे यह भी नहीं चाहिए मुझे तो वह चीज़ जो ग्रिट वह आ रहा था आपका जहां पर मैं कोडिनेट्स डाल रहा था है ना तो उसके लिए आप यहां पर जिमेट्री पर क्लिक करो होगे तो दूबारा से बताता हो जिब निव परजेक्ट करते हैं तो हमारे पर क्या के चीज़ आती है और उनको वापस लाने के लिए हम क्या करें दौबारा से निव परजेक्ट मैं कर रहा हूँ space, title, try, meter, kilonewtun, यहां पे space स्लेक्ट है, मैंने का आपको कुछ भी कुछ भी स्लेक्ट करने की जडरूती नहीं, space के अलावा, space में सारे काम जाते हैं, यहां पे add beam में जाने के बाद, आप यह सारे काम कर सकते हो, तो add beam पे ही आपको जाना है, बस finish, आपको जो mouse का cursor है, वो beam बनाने के लिए ready है, सबसे पहले आपको normal cursor पे जाना है, जो आप keyboard के skip बटन से भी जा सकते हैं, और यहां से भी जा सकते हैं, आप यहां पे grid आ रही है, तो grid को close कर दो, यहां से फिर दुबारे से लेके आजाओ, on, off, on, off, ठीक है, grid के नीचे आ रहा है, आपको geometric option, जहां पे आप coordinate के help से बना सकते हो, तो वो यहां पे है, यहां से बना सकते हो, on, off, on, off, यहां से हो जाएगा, ठीक है, इस पर click करते grid भी आ जाती है, automatic, तो दो तरीके आप सीख चुके हो, एक तो है आपका, कहते हैं, grid की help से आपको बनाना है, structure, और आपको एक बनाना है, आपको, कहते है, coordinate की help से, देखिए, जैसे कि मैं किसी चीज़ को अगर बोलता हूँ, कि यह चीज़ है ना, बहुत कम use होगी, इसको कोई use नी करता है, इसका मतलब यह नहीं है, कि उसकी practice नहीं करना है, उसको सीखना नहीं है, मैंने का, बहुत rare, advance की जगा, पर फस जाओगे, कहीं काम करोगे, वहाँ यह चीज़े काम आ जाती है, क्यार, यह वहाँ पर help कर सकते हैं, वहाँ पर तो हम कर सकते हैं, इस चीज़ पर ठीक, ठीक है, किसी building में एक node है, वो अपनी position से कहीं आ रहा है, हिल गया है, क्योंकि आपने क्या किया है, AutoCAD से, आपने file को import किया, तो कोई एक node है, जो अपनी position से हिल गया है, उस node का आप click करोगे, तो उसके coordinate यहां आ जाएंगे, और आप उस coordinate को share सकते हो, तो देखा, वहाँ ये काम आ गया, ठीक है, grid का, आपको कुछ चीज़ बनानी है, जल्दी से बनानी है, तो आप grid के help कर सकते हो, तो ये सब चीज़ों की भी practice करनी है आपको, ठीक है, आगे मैं बता नहीं रहा हूँ कि मुझे लग रहा है ऐसा कि जो बल्कुल basic है, जिनको बल्कुल अभी software के इतने friendly नहीं होते हैं, उनको दिक्कत हो जाए कि ज़्यादा एकी class है बताना, लेकिन मैं आपको कुछ homework दूँगा, जो आपको try करना है, ठीक है, सबसे पहले आपको एक beam बनाना है, जो होगा आपका 7.8 meter का, try करना है आपको ये, ये और भी joints है, नको 102 बोल दें, फिर आपको एक frame बनाना है इस तरह के का, 6 meter column की height, और 3 meter beam की height, फिर आपको एक और structure बनाना है कुछ इस तरह के का, ये वाला structure आप लोगों बनाना है, ये frame, multi-story frame, ये नीचे कुछ भी नहीं है, ये है आपका 3 meter, 3 meter, ये है आपका 4 meter, ये है आपका 6 meter, एक grid की help से बनना है, ठीक है, और एक बार ही नहीं को, किसकी help से बनाना है आपको, कोडिनेर की help से, ठीक है, कल मैं पूछूँगा, किसी ने बनाया हो, तो skin sort ले ले लेना, मेरे को दिखा देना हो चीज, कल के से मुझे लग रहा है कि, ये डेड़ दो घंटे में तो मैं ठक गया हूँ, इसमें, ये डेड़ घंटाई कलास करते हैं आज, जैसे जैसे आपको थोड़े फ्रेंडली हो जाओगे, आप काम करने लोग होगे, हम बड़े बड़े परजेक्ट करोगा हो सकता है, दो से तीन घंटे भी कलास हो, क्योंकि मालो मैं कोई आपको बीम डिजाइन करना सिखा रहा हूँ, तो ऐसा तो नहीं है, बीम डिजाइन में बीच में छोड़ दूँगा, पूरा बीम डिजाइन करना बताऊँगा एक ही बारी में, बीच में तो उसे फाइल कम छोड़ नहीं सकते हैं, तो कुछ किला से बड़ी भी हो सकते हैं, कुछ किला से छोटी भी हो सकते हैं, लेकिन आज के लिए इतना ही है, आपको इसको प्रैक्टिस करना है, इतने को ये तीन स्ट्रक्चर आपको ग्रिट से भी बना के देखने हैं, और आपको coordinate से भी बना के आए जो student ऐसे हैं जिनों नोने कभी stat pro software चलाया भी ता वो भी एक बार इसको प्रैक्टिस कर लें ठीक है बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं मिलेगी इसमें आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि basic सिखा जाएगा बहुत basic से advanced तक सिखा जाएगा वो यह मैं अभी 15-20 मिट में वीडियो भी डाल दूगा और इसका link भी भेज़ दूगा और attendance भी count होती है इसकी याद रखना 23 student है 32, 33 student ने enroll करा है इसमें ठीक है last मैं पूछ रहा हूँ किसे को को doubt कुछ पूछना है क्लास को leave करें सर्व वो अकास का वो पूछ रहा था उसकी टीम्स पर शोई नहीं हो रहा है आकास वो मेरे को WhatsApp पे एक बार अपनी email ID भेज़ देगा ठीक है वो बता रहा है उसनों बेज़ राखिया आपको ठीक है तो इसी के साथ इसको कल ढाई बज़े करेक्ट यह प्रैक्टिस कर चुके होंगा आप कल तक पांच-दस मिट लगे कि प्रैक्टिस करने में कर लेना आगे फिर थोड़ा और एडवांस चलेंगे ठीक है प्रश्टिस कर दो लेक्टिस करें प्रैक्टिस कर दो में कर दो अगड़ा है